अठ्यरहिंना पीता सहीं तद दियत खराब स्यवा समाच निते स्यर्मड़ते अमने जहू पर इनो खतू क्या निकली शक्या होगा प्रनती इतोवाता कमीट्मेंट क्यों आपने दे आवीश त अपनी बच्ची आवी ने आ समय आपने पोचावनो शें आपनी बच्ची दी न सांजुआ मां जावी ड़ेंशे ने दिए अबने भदुर उठता नाथी अने पंक्त जोई आसको कार्गामा अपनों संभाळता होई शह तो एमना होते पी एंशा सइप ने मेंवेंटों आप ही आपने पी एंशा साहिब ने आपने सव तारीयों थी खुब्प जोरती प्रति आपी ने वदावी लिए साथ आजनों कुबर जावार अंगरत तरीदे पाँ हूं रुणी रेश आपने इच्छे के मना अपिता स्री नितब्यत वधू सारी थाए और खूब सारी रेश और आप अमरे आप जोई सब कर ली जरब थी निकली गया मित्रो वेल्यू सिस्टम मा आएक दाखलों से एमने मने चिंता भी कीदू छेले के होगे हूँ एक सेकंड रोके ही सको एमने दी मारो वक्ते वे पूरू देगो है तो मारे अम्मात पहुंचे से मारा पीतानी तबियत अत्त घराच तो मित्रो आपड़ी वच्चे आजे मेगना बेन साहू पदा रहाचे वर्सों पछी वडोदराने अन्य आपड़े गुजरात ने कहिए तो एक सारा हेंडाइडिंग एक्सपर्ट थाम इंप्रेशन ना एक्सपर्ट फोटो सुपरिम्पोजिशन करीने अभीप्राय अपड़े जानी था घराच पूलिस ऑफिसरों अदाना तो एमनों अभीप्राय मानने राखे शे अन्य अपनी वच्चे वह बदा रहाचे समय आपे हो शे अन्य एक प्रयास के ये अपन आपने सम्झा भी शे आपने स्वर प्रश्थरों इन एंपने वच्चे वह बदावी था जाए हो आजए विंती करी ये पनकर भीप्रश्थी आपने प्रुस्तती आपना आपकार होना चे है अलो प्रदीप्री सभनी विलंती करी अने वे में बुक्के आपे हो ने अधाय आपने कोई बेंडे अनों लाग केम नापी हैं समयच प्रेणा बेन गाई कोई ने गाई कोई आपने साओ जिनन दिकरिएजेजेए के तेहों बेगना बेन जाओनों पुश्पद बुश्दी वेलकम करें अभीवादन करें थैंक्यू मेगनमें याणूदी वेलकम करें लाग्वादने जासुदी रीवस्था गुट्वाई जाए जाया अपने बेलकम करदेश्दी रजीरिवेदी ठीक में गूटरा का एक हूं प्रवाट प्रव्य वान। लाके इन्ट उन्हारू आपूज ए्वाटरत को अच्छालित रागाट एंधिश को इन्ट नाप्राटिक ही अवाटार कोई ब्रचिनि एब व्रटी जान। and I have got immense support from all the advocates and they have put faith on me and given me lots of cases. So I thank you all the advocates for that. Thank you so much. Now, first of all, we would like to begin with forensic science. As you all must be aware, forensic science is that branch of science which helps the court of law to produce the evidences and to prove the evidences in any type of cases wherein a murder or theft or rape or any type of cases wherein forensic evidence is required. And if the evidence is not presented properly in the court, then it really becomes difficult to come to a conclusion. Hindi. Okay. I will be using slightly English words also because it will be really difficult to explain this science purely in Hindi language. But, of course, I will speak most of the sentences in Hindi and the technical words will be in English. Okay. As you all know, I am a forensic expert but I also practice as a handwriting expert, as a fingerprint expert. But, actually, forensic science includes all the branches wherein you can practice as a forensic expert, as a handwriting expert, fingerprint expert, examination of photographs. There are a lot of cases. So, you can see determines when they are capable of needing to be taken, which are also associated with it in any case. What you see, Duke Jakarta,root这里, anyone can get over the 93rd of all fine situations, So, if you are aware of those of them, in any case, we, in fear of you can call them because of the milliseconds and the firstヤ of all kind of life. By that way, you are willing to also pursuełbyigyance decisions to51 apogstab panels. At that same time, you can see if anything else. You can say that there are the consciences where you will do any such and severe он daha together. बहुत बार ऐसा होता है कि जिसे किसी स्कूल में एक बार चोरी हुई थी उनको आउट नहीं करना था क्योंकि उनसे बदनामी हो जाएगी स्कूल की और शायद उनका रेपुटेशन खराब हो जाएगा तो उन्होंने मुझे बुलाया था और सिंगर्पिन एक्जामेशन करना था वहाँ पे किसी प्यूर में कुछ पैसे चोरी कर लिये थे प्रिंसिपल के ओफिसे तो उसकी वज़े से उनको सिंगर्पिन का एक्जामेशन करवाना था तो इस तरीके से forensic science का use बहुत सारी जगे पर हो रहा है हाला कि इंडिया में इसका awareness काफी कम है लेकिन बाहर के देशों में it is a very important science and every case needs a help of a forensic science whether it is of any type तो इसी तरीके से इंडिया में भी अभी काफी awareness फैलने लगा है जब हम लोग बराई करते तब तो काफी कम था awareness मतलब जब मैं बरोडा में आए थी तब forensic science का F भी नहीं पता था काफी लोगों को तो लेकिन अब जब CID के series शुरू हो गये हैं और काफी discovery पे भी police files दिखाने लगे हैं तो काफी लोग उसमें interest लेते हैं तो उस वज़े से forensic science का काफी प्रचार हुआ है और लोग भी उसको accept कने लगे हैं अब हम जब बात करेंगे handwriting के handwriting एक common word है आप सोचेंगे इसमें कोई नई बात नहीं है handwriting मतलब हाथ से लिखी हुई कोई भी चीज लेकिन handwriting सिर्फ handwriting नहीं है actually अगर आप सोचेंगे कि किसी को हाथ नहीं है तो वो कैसे लिखेगा या किसी को पाव भी नहीं है हाथ भी नहीं है वो कैसे लिखेगा तो क्या उसकी लिखावट को हम हैंड़ेटिंग बोलेंगे, उस case में हम उनको क्या बोलते हैं, अगर वो पाउ से लिखते हैं, बहुत सारे ऐसे लोग ही जो पाउ से लिखते हैं, उनके हाथ नहीं होते हैं, हम उनको फूट राइटिंग नहीं बोल सकते हैं, बहुत सारे ऐसे अपने बेन को पूरी जरी किसे ब्लाइंक करके उसके बात अगर आप कुछ लिखना चाहें तो आप कुछ भी नहीं लिखताएंगे एक लाइन भी नहीं पेपर करताएंगे आप इसलिए कि किसी का ब्रेन आप कर सकते हो नहीं कर सकते हैं आप किसी की mentality के बारे में जान सकते हो, नहीं जान सकते हो, आप किसी के physical condition के बारे मेडिकल condition के बारे में जान सकते हो, आप नहीं जान सकते हो, क्योंकि उसके अंदर क्या चाह रहा है, जब वो लिख रहा था, तब वो क्या सौच रहा था, उस writing के वर किस जगे ज़्यादा प् इसमें कितना स्पेस देते हैं तो आप इस बात का जवाब नहीं दे पाएंगे क्योंकि वो एक अनकॉंशियस हाबिट है जो हमारे दिमाग में रेजिस्टर हो जाती है हम यह नहीं पता होता है कि हम किस तरीकी से लिख रहता हैं हम लिखते जाते हैं और हो एक हमारी आइडेंटिटी बन जाती है और जैसे जैसे हम बड़े होता हैं और हमारा एजुकेशन जिस सरी से होता है हम जिस परफेशन में आते हैं उस हिसाब से हमारा राइटिंग बनते जाता है हमारा जैसा जैसा brain develop होता है, जितनी maturity brain में आती है, जितना intellectual हम काम करते हैं, उस हिसाब से हमारा brain भी develop होता है, उस हिसाब का handwriting भी develop होती है, अगर हम बोलेंगे कि किसी का handwriting खराब है, इसका ये मतलब नहीं है कि उसका brain खराब है, या किसी का handwriting अच्छी है, तो उसका brain बहुत इसा भी नहीं है, it all depends किस तरीके से वो कॉंसी चेके पर लिख रहा है, किस तरीके से प्रेशर दे रहा है, कितना length है, कितना width है, तो इस handwriting को identification करने में बहुत सारी चीजे जाती है, थोटी छोटी चीजों का importance होता है, जो एक forger, जो duty sign करता है, या duty writing बनाता है, वो इस चीज को नहीं समझ पाता है, क्योंकि उसको तो सिर्फ इतना ही बता है, कि मुझे outward जैसा दिख रहा है, को ऐसा दिख रहा है, तो मैं उस को ऐसा दिख दो, उसको तो इतना ही बता होता है, कि मुझे उसको copy करना है, तो उसको ये नहीं बता होता है, कि उस writer के अंदर चलनी वाली कितनी सारी बाती हुथी, जो हम copy नहीं करते हैं, और उसी वजह से handwriting expert एक forger को आसानी से पकड़ लेता है, क्योंकि को भी आदमी, किस 60% इस तरी के से copy होता है, अगर आप trace paper यूज करें, या आप carbon paper यूज करें, या दूसरी कोई method यूज करें, तो आप उसके हिसाब से copying कर सकते हो, you can be close to it, but you cannot perfectly copy anybody's signature or handwriting. So this is the basic principle of handwriting comparison, in every person, every human being has a particular unique style of writing, which cannot be imitated by anybody, and that particular style becomes his identification factor in later on years. Now if we come to signatures, signatures are termed as your public images, and handwriting is your private image. There are two different parts, whatever you sign is what you want to project yourself as a person in front of the society, and handwriting is what you think private, in your private life, whatever you are, that is your private life, and that depicts handwriting. So handwriting is different and signature is different. Now if we come on to, I have lot of slides prepared for you so that I can give you a good demo, but it seems it's not working properly. So by the time, let us discuss like that. I would like to tell you one thing, that whenever signatures are copied, sometimes it will happen that the person who is copying the signature copies the outward part of the letters and outward parts of the signatures. When I go to court, when I go to court, many of the people say that the person's orange is different, or the person who is different, or the person who is different, or the person who is different. So this is the way of identifying, when we identify, when we identify, there are quite little things, that we see a lot of things. अगर आप बिसी से सपर कर रहे हैं या अगर आपको कोई एक्सिजन हो गया है तो उस वज़े से आपके राइटिंग में कासी कुछ चेंजेज आ जाते हैं जो चेंजेज आप अच्छी तरीके से आप नोटिस नहीं कर पाते हो पर जब एक एक्सपर्ट एक्सामिनेशन करता है तो उससे पताच चल जाता है कि कितना चेंजेज उसमें आया है दूसरी बात है अगर आप अलकोल कंजीम करे हो या फिर आप कोई ड्रग्स ले रहे हो या कोई हैवी स्टिरोइड ले रहे हो तब भी आपके राइटिंग पर असर करता है क्योंकि उसमें आपके ब्रेंग के उपर डाइरेक्ट असर करता है और जैसे मैंने कहा है आपना है जो होता है वो brain writing होता है, तो brain के उपर जो भी कोई असर करेगा, जैसे कोई medicines है, alcohol है, smokes है, drugs है, तो वो सारी चीज़े indirectly आपके writing के असर करती है, तो इसी वज़े से जब भी कोई आदमी इस तरीके से लेता है writing, तो हम लोग उसका पहले profile जानना चाहते हैं कि ये आदमी की उमर क्या है, इसको कोई disease है क्या, मालगी कि किसी को heart disease है, या किसी को paralysis है, या फिर किसी को दिमागी की वही बीमारी है, तो he will not be able to write properly, because his brain is not functioning properly, his heart is not in coordination with brain, so lot of science goes into it, because brain and heart both works in tandem and then only we produce a writing, so this way when we analyze that, first of all we go into the profile of the writer, what kind of writer he is, and what is his age, what is his condition, then we come on to the period of writing, मान लिजे कि अगर जिस भी document के उपर dispute हुआ है, अगर वो document 2011 का है, और हमें एक्जामिनेशन के लिए उनके samples मिले हैं, 1980 के है, 1990 के, so those are not the fit samples, because there is a gap of around 20 years in between 2011 and 1980, more than that, so we take samples as close as the date of the disputed documents, so you see there is also every five years there is a change in the writing, we call it as natural variations, मतलब जो भी आप अपने writing में तखावत लाते हैं, जो भी आप writing में superficial changes लाते हैं, उस change को हम लोग scientific language में natural variations बोलते हैं, और वो natural variations आपके writing में gradually एक के बाद एक के बाद आते जाते हैं, सारे पहार पात साल में तो हो, बहुत ही prominently दिखने लगते हैं, इसलिए हम लेते हैं signatures बहुत close signatures, जो disputed documents से एक दब close ला ले हो, ताकि analysis करते हमको कोई दिक्कत ना हो, उसके बाद हम लोग एक एक करके parameters देखते हैं, अब handwriting जो होता है, उसका analysis करते हैं, parameters are taken into consideration, उसमें से जैसे speed है, आपको खुद को नहीं पता होता है कि आपकी speed से लिख रहे हो, बस आप इतना बोल सकते हो कि हाँ मैं जल्दी लिख लेता हूँ, हाँ मैं धीरे लिखता हूँ, या मुझे थोड़ा देव लगता है, इतना आप बोल सकते हो, लेकिन exact आपका कितना speed है, पांसे शब्टे आप रुखते हो और पांसे शब्टे आप शुरू करते हो, यही चीज आप लोगों को पता नहीं होती है, वही चीज हम लोग पगड़ते हैं, तो speed of writing में यह सारी चीजे आती है, कि आदमी कहा pen उठाता है, कहा pen रोगता है, कहा pen से continuously लिखता है, उसके बाद से वो कितनी बार रोगता है, क्योंकि जितनी बार आप pen उठाओगे, उतनी बार आप ता writing का speed भी अशर करता है, उसी तरीके से speed के बाद हम देखते हैं, angle of writing, अब आपको अबर में पूछूंगे कि आप कौम से angle से लिखते हैं, तो आपको नहीं मालूम है कि आप कौम से angle से लिखते हैं, और generally हर एक आदमी का एक range होता है लिखने का, मान लिजे कि एक आदमी का है 60 degree to 65 degree, तो he will write that writing always between 60 to 65 degree, ऐसा नहीं होगा कि वो all of a sudden 20 degree पे आजाएगा, या पे 100 degree पे आजाएगा, ऐसा नहीं होता है, तो हर एक आदमी का एक range होता है, हम उस range को calculate करते हैं, कि कितना variation आ रहा है और हर alphabet कितना angle पे लिखा जा रहा है, उसके बाद हम पे करते हैं कि हाई इस आदमी का range 60 degree है, या 62 degree है, या 65 degree है, और उसी साथ से हम उसको आगे analysis करते हैं, next आता है size, अब size होता है जैसे मान लिजेए अगर आप check पे sign करते हैं, तो वहाँ पर जगे बहुत कम होती है, तो आप थोड़ा लिखते हैं, थोड़ा छोटा करके लिखते हैं, पर अगर आपको एक blank paper दिया जाए, तो आप naturally आपकी जो writing की size होगी, उसी साथ पर आप लिखेंगे, और उसको शायद बढ़ा करेंगे, या अगर आपको कोई invitation card देना है, या आपको किसी को birthday card देना है, तो आप इसको थोड़ा सा decorate करके, थोड़ा बड़ा size करके आप इसको लिखोगे, तो आप इसको लिखोगे, that doesn't mean that your writing has changed, only thing is that you are trying to ornit that writing or decorate that writing so that it looks very pleasing to the eye and the person whom you have sent that greeting card or the letter or invitation card, whatever it is, so you see, size is also depending upon where you are writing, आप examination hall में लिखते हो तो आपका size different आता है, आप naturally जब लिखते हो तब आपके writing का size different आता है, आप sign करते हो चेक से तब different आता है, तो हो size का भी एक range होता है, और मान लिजे कि आपके दो alphabet के बीच में एक proportion होता है, जैसे मान लिजे एक alphabet आपने 3 mm का बनाया, तो दूसरा alphabet आप 1 mm का बनाओगे, और उस 3 mm का 1 mm के साथ जो proportion चलता है, वो पूरे writing बर में चलता रहेगा, ऐसा नहीं है कि वो उपर में आपको 3 mm से 1 mm दिखेगा, और बाद में आपको 6 से 4 दिख जाएगा, वो 3 mm से 1 mm continuously चलता रहेगा, तो इस पता से जो relative proportion होता है writing में, वो चीज हम लोग एक्जामेन करते हैं, और पता करते हैं कि इस आदमी के लिखने की size कितनी है, कितना mm पे वो लिख रहा है, alphabet बड़े कितने लिख रहा है, छोटे कितने लिख रहा है, फिर दूसरा उसका आता है tremors, tremors का मतलब होता है, जो हाथ में कपकपी आती है, अब उसकी कई वज़े होती है, एक तो old age की वज़े से काफी tremors आते हैं, जैसे आपको लिखते वक्ट, आपके muscular movements काफी कमजोर हो गए होते हैं, इसलिए आप उसको ठीक तरी से लिख नहीं पाते हैं, तो उसमें तोड़ा tremors आता है, या अगर आप you are influenced under alcohol or any other drug, then also आपके writing में changes आते हैं, और tremors दिखने लगते हैं, या फिर अगर आप कोई प्रकाज से डरे हुए हो अंदर से, तो वो जो डर है, वो भी writing में reflect होता है, और generally जो forgers होते हैं, उनकी writing में तो 99% वो डर दिखता ही है, that is one of the prime identification factor for a forgery, क्योंकि जब दी गोई आदमी दूसरे किसी आदमी की signature करने की कोशिश करता है, या writing करने की कोशिश करता है, तो उसे एक अंदर से डर रहता है कि मैं ये गलत कर रहा हूँ, हारकि वो उस चीज को चेहरे पे या उसके behavior में नहीं दिखा बाता है, या नहीं दिखाना चाहता है, लेकिन जब वो लिखने बैठता है, तो उसके अंदर से वो डर जरूर होता है, और उस चीज राइटिंग में आ जाती है, और वो tremors जो होता है, वो दर के tremors होता है, और जो alcohol पीबे वाले tremors होता है, जो age के tremors होता है, या जो illiterate लोग होता है, जिनको पन्ना लिखना नहीं आता है, वो अगर कोई tremors produce करते हैं अपनी राइटिंग में, वो tremors और forgery के tremors बहुत डिफरेंट होता है, तो हम उन tremors को calculate करते हैं, और study करके बताते हैं कि यह आदमी old age की वज़े से tremors है, या forgery की वज़े से tremors है, या फिर उसको किसी alcohol या cigarette, या फिर कोई drugs की वज़े से उसके हाथ में एक अपकपी आई है, तो this also becomes one of the identification factors for examination of writing and signatures. Then we come to the next point, which is examination of writing with respect to starting and ending stroke. हर एक आदमी का एक लिखने का तरीका होता है, शुरुआत में वो कैसे stroke को शुरू करता हैं और कहां पे ख़दम करता है, ये एक हर आदमी की style होती है, अगर हम गौर करेंगे अपनी writing पे, तो हम शुरुआत में किसी को बहुत लंबा stroke बनाने की आदत होती है, किसी को चोटा stroke बनाने की आदत होती है, किसी को बहुत pointed stroke बनाने की आदत होती है, किसी को blunt stroke बनाने की आदत होती है, तो बहुत सारे अलग-अलग नीचर होते हैं राइटिंग स्ट्रोक्स के वो अगर स्ट्रोक्स इन लोग उस तरीके से प्रडिस करते हैं तो that also becomes identification factor for writing examination and signature examination similarly अगर कोई forger है तो वो आपके एक-दो signature से देखता है उसमें पूरी life में आपने कैसे writing निकाले आप कैसे लिखते हो उसको बता नहीं होता है इसलिए वो जो एक-दो signature देखता है बस उसी कोपी करने की कोशिश करता है और उसी कोपी करने के चप्तर में वो मात खा जाता है और वो गलत तरीके से कोपी करता है जो पकड में आ जाता है और जैसे हम signature खतम करते हैं अगर हम अपनी signature करते हैं तो हमें सोचने की जरूरत नहीं है कि हमें कहां रूपना है कहां छोड़ना है pen को कहां पर हम रूप जाने वाले हैं हम सा अलपबेट हम पन उठाने वाले है यह हमें सोचने की जरूरत नहीं है क्योंकि हमें हर जीन हम signature करते हैं हमें कता है हम signature कैसे करते हैं लेकिन जो forger होता है उसे नहीं पता होता है कि आप कहां रूपते हो आपका pen कहां पर चल पड़ता है कौन से stroke पर आप जाते हो और कौन से stroke पर कम pressure देते हो तो यह सारी चीजे forger को नहीं मालूम होती है और उसी वज़े से आप identify कर सकते हो कि वो आदमी का writing सच है या गलत है या dispute और admitted में इसी तरीके से subtle होता है दूसरा होता है कि मान लिज़े आप writing लिखते हैं और हो सकता है कि थोड़े 5 साल के बाद आप जब writing लिखते हैं तो उसमें जो natural variations आ जाते हैं कई बार ऐसा होता है कि उस speech ता फाइदा उठाए जाता है मान लिज़े कि आज साल रहा है कि जो farmers होते हैं वो अपनी जमीन बेख देते हैं और 5 साल पहले उस जमीन की कीमत बहुत ही कम थी और आज 5 साल बाद इस जमीन की कीमत इतनी बढ़ रही है कि उसको ऐसा लगता है मैंने बहुत गल्ती कर दी सौदा करके 5 साल पहले मुझे तो बिल्कुल वो cost नहीं नहीं लिये जो cost मेरे जमीन की आज के रेट में चल रही है तो उसको दिमाग खराब हो जाता है वो बोलता है मैंने sign ही नहीं किया आपके साथ जो document दिया मैंने आपको उसको दिया ही नहीं है मैंने writing भी नहीं किया मैंने sign भी नहीं किया मेरा thumb brain भी नहीं है मेरा photograph भी नहीं है सब कुछ forged है तो इस case में हम लोग से उस writer के बहुत सारे writing के samples इकटा करके ले आते हैं ताकि हमको पताच चले कि उसमें इतने सालों में अपने writing में क्या-क्या changes लाएं है और उस changes को हम identify करके उसके साथ जो distributed document है उसको compare करते हैं तो हमें पताच चलता है कि हाँ ये आदमी इस तरीके से लिखता था और अब ये जूट बोल रहा है तो उसी तरीके से हम उससे भी पकरते हैं तो इस तरीके से हम handwriting और signature सा identification करते हैं और examination भी करते हैं अब handwriting के साथ और एक चीज़ जूड़ी है which is called as graphology शायद आप लोगों में से सब लोगों को graphology के बारे में ना पता हो graphology is a feel wherein आप writing के उपर से आदमी का सौबा बता सकते हैं आदमी क्या सोच रहा है ये बता सकते हैं आदमी क्या कर सकता है ये आप बता सकते हैं वो कम से feel में अच्छा करेगा ये आप बता सकते हैं उसके कितने potentials हैं वो criminal minded है क्या उसकी क्या tendencies है वो चोरी कर सकता है क्या वो जूट बोल रहा है क्या अगर कोई बच्चा है तो वो आगे जाकि कितना progress कर सकता है ऐसी बहुत सारी किज़े writing के उपर से पता चलती है और इसमें हम आदमी के पूरा personality characters निकाल के दे सकते हैं कि हाँ इस आदमी को इस तरीके से इसका स्वबाव है अब मान लिजे कि ऐसा भी होता है जैसे matrimonials आते हैं husband wife जो ओने वाले उनकी writing भी match करके हम बता सकते हैं कि how much compatible they will be so that आगे जाके आपके future में कोई disturbance ना हो कम से कम conflicts हो और कम से कम तकलीफ आपको हो लेकिन उसके पेले आपको writing दोनों के भी देने होंगे जिससे हम compatibility आपकी बता सकते हैं कि कितना आद्मी इसके सब compatible है या नहीं है दूसरी एक चीज है कि मान लिजे आपको किसी job पे जाना है जो आपका interview लेना चाहता है उससे ये नहीं चाता है कि आप उस चीज के लिए suitable हो या नहीं हो तो अगर हो आदमी हमारे पार साता है तो हम आपकी जो candidate होता है उसकी writing का examination करके हम ये बता सकते हैं कि ये आदमी इस post के लिए eligible है he is potential candidate or not और उस हिसाब से उस आदमी को लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए क्योंकि हर आदमी की जो characters होते हैं वो writing में नजर आ जाते हैं जो की बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता है बंबे में और बाहर तो ये services must compulsory है every graphologist is called for to you know find out the characters of the person before getting them employed or you know before giving them any kind of engagement so but India में इतनी सारी चीजे progress नहीं हुआ है अभी हाला कि graphology भी काफी फैल रहा है पर अभी इतना awareness नहीं आया है पर अपने बरोडा में I am also a graphologist there are other graphologist also who can identify and characterize your writing and then let you know what kind of personality you hold अगर आपको किसी के साथ सौधा करना है आपको नहीं बताए वो आदमी कैसा है तो आप उसके साथ उसके writing लेक्या ये और हम बताएंगे कि हाँ ये आदमी आपके साथ सौधा करने लाइख है या नहीं है या हो सकता है कि हो कुछ गलत criminal tendency रखता हो या बाद में बोका करने वाला हो तो हम आपको बताएंगे कि हाँ इसमें ऐसे tendencies दिखते हैं चोरी करने के जूट बोलने के तो इनके साथ आप सौधा मत कीजिए तो आप उनके साथ सौधा करने से बच जाएंगे और आपको कासी बनेसित हो जाएगा जो बाद में कोट का चेरी, पुलिसा मामला होगा वो सारे जीट से आप बच सकते हो तो ये भी एक सील है और नाओ I will shift over to the slides so that I can demonstrate whatever slides I brought here and you will understand it better now this is a forensic expert is there to offer an unbiased opinion हाला कि बहुत बार बोला जाता है कि आप प्रिवेट है तो पैसा खा के आपने रिपोर्ट बनाया है आप इस तरीके से रिपोर्ट दिये हो हाला कि कोई भी forensic expert का कोई दुश्मन नहीं होता हाला को इस दुश्मन नहीं होता है we are only professionals we have been engaged by the party we give our honest opinions but most of the time such kind of allegations are you know, put in front of us during the court proceedings so a forensic scientist is there to offer an unbiased opinion he has no friend to favor and no enemy to avenge and our reports are admissible under section 45 in all the courts of India now we have examinations of different things ऐसा नहीं है जिसके मैंने आपको बोला कि सिर्फ hand rating का examination हम नहीं करते हैं बहुत सारी चीजों का examination करते हैं जैसे कि आपने देखा four signatures लिखा हुआ है वो तो आपको पता है जो भी मैंने आपको बता है उसके बास ऐसा भी होता है आज सारी जैसे type written documents होते हैं अब कोई document type written है आगे का पना सही है पीछे का पना सही है लेकिन बीच में पने गायव हो गया या change हो गया है मान लिजे आपने किसी किसाद सोदा किया कुछ particular property के लिए और बीच में से pages गायव होगे और वो property दबल होगे आप एक property का सोदा करते हो और दस property का है यहाँ पे पाउरो कटोनी बन जाता है या बाना कट बन जाता है तो आपको दिक्कत हो जाती है इस समय हम लोग experts जो होते हैं वह computerized prints अगर होते हैं या type written prints होते हैं हम दोनों को examination करके हम यह बताते हैं कि यह page change हुआ है यह नहीं हुआ है यह page में कितना additions हुआ है और उस ही साबसे उस document के validity या invalidity prove होती है तो handwriting जैसे मैंने का forensic science is a huge branch उसमें बहुत सारी चीजे cover होती है उसमें से यह एक चीज है दूसरा है disguised writing disguised writing मतलब मान लिजे कि मैं आज कुछ सोदा करना चाहती हूँ और अचानक से मैं अपनी writing का nature इतना change कर देती हूँ कि सामने वाला writing पैचान ही नहीं पाए और उस चीज में उस writing को identification करने के लिए जब समय आता है तब हम बताते हैं कि नहीं इस आदमी ने अपनी writing को change किया है तो उसको हम बोलते हैं disguised writing अपने भी writing को वो change करके दूसरी तरीके से पेश करना चाहता है मुझे एक बाट बताएए अगर आप pan shirt पहन रहे है या अगर आप सलवार suit पहन रहे है और कोई दिन आप साड़ी पहन लो या फिर आप suit पहन लो या शरवानी पहन लो तो क्या आपका appearance चेंज होगा पर personality चेंज हो जाएगी आपकी personality चेंज नहीं होगी आप कपरों से आप बालों के color से आप makeup से अपने आपको तोड़ा बहुत superficial change कर सकते हो पर आप अपनी personality को कभी change नहीं कर सकते वही चीज राइटिंग में भी होती है आप राइटिंग हो अगर आप सीधा लिख रहो तो आप तेड़ा लिखना चालू कर दो आप इस तरीके से तेड़ा लिख रहो तो आप ultra direction में लिखना चालू कर दो तब भी right से लिख रहो तो left से लिखना चालू कर दो तिएसारर दूसरी चीज लिखी गई है उसमें ये भी हम पता कर सकते हैं तो उसको हम desigarment मतलब उसमें आता है जैसे मान लिजे कि आजकल natural juices से भी लिखते हैं जो terrorist लोग होते हैं वो लोग vegetable की juices या दूसरे कोई chemicals होते हैं उससे भी वो लोग लिखते हैं ताकि वो decode ना हो writing ताकि कोई law agency उनको पकड़ ना सके तो हो सारी juices से लिखी हुई writing जो होती है उसको हम लोग analysis करके पकड़ सकते हैं कि ये आदमी में ये चीज लिखी है मतलब जरूरी नहीं है कि writing आपको इंक से ही लिखनी है तो बहुत सारी चीजों से लिखी जाती है उसका decipherment भी forensic scientist करते हैं फिर हम आते हैं examination of ink जैसे मैंने आपको बोला कि कोई ink कौंसी चीज पहले लिखी है और कौंसी चीज बाद में लिखी है तो उसमें हम examination में आते हैं मारी जा आपने एक blank document पे sign किया 5 साल पहले और उस document का use 15 साल बाद आपके किसी नज़दी की रिष्टगा ने या किसी दोस् पर आपको यह आद में कि पिछ्री देट में आपने उसको sign करके रखा था इन बैट केज एक्जामीन देंग एक्जामीनेशन होता है then we come into forensic examination of papers जैसे मैंने आपको बताया कि आजकल computerized or type written जो documents होते हैं वो substitute हो जाते हैं sign करवाते हैं पीछे beach में से change करवा देते हैं या beach के documents सही रहते हैं पीछे का page change कर देते हैं तो उसी का examination होता है पेपर का exposure होता है उसी साथ से paper में भी changes होता है वो सारी चीजे हम देखते हैं और उसका examination करते हैं then we also offer services for fingerprints, foot prints, latent prints, latent prints का मतलब होता है जो prints में दिखाई नहीं देते हैं और उन prints का development करना, examination करना ये भी एक forensic scientist का काम होता है उसे कई अनेक methods होते हैं जो हम लोग depend करता है fingerprint किस surface पे, दिवार पे है, chair पे, table पे है, कहां पर है उस हिसाब से हम वो chemical use करके उसका development करते हैं और बाकी जो fingerprints जो दिखाई देते हैं, naturally उसको हम लोग enlarge करके, examine करके पता करते हैं कि किसी भी आदमी का fingerprint एक दूसरे के साथ match नहीं हो सकता है तब हम उसको बताते हैं कि हां ये fingerprint आपका नहीं है and fingerprint is one of the perfect science wherein nobody can cheat you अपकोर आजकाल forgers ने उनकी भी एक तरकीद निकाल ली है पर forensic scientist को भी पता है कि किस तरीके से उस fingerprint को identify करना है इसले fingerprint identification plays a very important role during the hearing of a case then there are other disciplines which we have already written on this slide it can be related to explosives, it can be related to ballistics explosives का मतलब bombs और जो explosive material होता है उसके examination में ballistics का मतलब अगर कोई firearm use होता है, कोई banduk use होती है उसका examination, उसके बाद biology और serology में आता है कि आपके जो urine test होते हैं, blood test होते हैं, उसके बाद आपके पसीने test होते हैं आपके बहुत सारे biological fluids test होते हैं उसके basis पे आपने DNA single printing का भी नाम सुना होगा उसके basis पे भी बहुत सारे test carried out किये जाते हैं और यह सारे biology, serology section में आता हैं जो के forensic scientist cover करता है then we have tool marks, जैसे accidents होते हैं तो दो गाड़ियों के बीच में जो frictions होते हैं, उनके ओपर जो mark होते हैं वो सारे marks का examination करके भी हम पता करते हैं accident का impact कैसा था, सामने से हुआ था, पीछे से हुआ था किस तरीके से लोगों को चोट आई था, accident थे से हुआ था और जैसे tool marks होते हैं, जैसे मान लिजए कि अगर कोई murder में कोई particular hathory का इस्तमाल हुआ हो, या दूसरी कोई चीच का इस्तमाल हुआ हो तो उसके भी अलग marks होते हैं, जो वहाँ कोई न कोई चीच से टकराते हैं और उसके ओपर marks आ जाते हैं, वह सारे marks का examination करने के लिए हम लोग tool marks बोलते हैं उसमें हम examination करके पता करते हैं कि यह instrument या यह tool particularly is crime ने use हुआ था या नहीं हुआ था Then there are societal cases, post-mortem cases wherein कोई आदमी poison साके मर जाता है, कोई डूप के मर जाता है, कोई दूसरी कोई murder से हो जाता है, किसी का दूसरी कोई वज़े से मौत हो जाता है तो उसमें post-mortem appearances कैसे दिखने चाहिए, मरने के बाद body में particular changes आते हैं, जो मरने के nature से related रहते हैं जैसे अगर वो डूप के मरा है, तो उसके अंदर दूसरे changes दिखेंगे, अगर वो खासी खा के मरा है, तो उसमें दूसरे changes दिखेंगे तो वो changes अगर post-mortem में नहीं दिखते हैं, तो हम यह बता करते हैं कि इसका cause of death, मतलब मरने का वज़र कोई और हो सकता है, ना कि जो दिखाया गया है तो criminal cases में, या जैसे societal cases में होता है, कि इसमें suicide किया या नहीं किया, आपको नहीं पता है तो उसमें भी हम लोग examination करके बताते हैं कि हाँ, ये suicide case है, या फिर ये खुद से मरा है, या फिर इसमें, किसी ने इसको मार दिया है ये सारी चीजे भी इसके depend करती है, किस तरीके से case है अब आप ये देखेंगे, उपर वाला जो signature है, वो जूटा signature है, फोर्च signature है और जो नीचे वाला signature है, वो genuine signature है अब आप देखेंगे कि जो नीचे वाला signature है, उसमें जो पहला alphabet है, वो complete round है लेकिन जो उपर वाला alphabet है, उसका उपर के position में आप देखेंगे, तो एक point जैसा आपको नज़र आएगा उस point में forger ने गल्टी कर दी, क्योंकि उसको ये नहीं पताता कि alphabet A जब हम लिखते हैं इसकी दर को point में convert हो जाता है, और उस point से हम पकड़ लेता है कि यहां पर रुका क्यों, pen क्यों रुका, naturally कोई आदमी signature करता है, तो pen रोगता नहीं है smoothly pen आगे चला जाता है, पर इस case में उसने रोग दिया, इसने पकड़ चल गया, कि हाँ यह आदमी ने forgery किये, original sign नहीं है फिर आप जब देखेंगे उसके T की तरफ, उसका L की तरफ, तो आपको देखेंगे कि उसमें काफी shaky में साग्या है, जो edges है, strokes के वो तोड़े कम जादा हो रहे हैं, और उपर नीचे हो रहे हैं, एक दिल smoothly नहीं बने हुए हैं, क्योंकि उस आदमी के अंदर में जो डर का, कि ये एक four signature है, और जो genuine signature है नीचे आप देखेंगे, वो कितना smoothly बना हुआ है, और उसमें जरा भी रुकाव नहीं है, pen कहीं उथा नहीं है, pen कहीं रुका नहीं है, बीच में, unnatural जगे पे, अब दूसरा आप एक चीज देखेंगे कि A के नीचे में, left side में, एक छोटा सा point द आदमी को kidney का problem था, उस आदमी के stones थे और बहुत severe pain था, उस pain की वज़े से वो leak नहीं पागा था, और जब भी हम writing को team body के इससे में divide करते हैं, upper region, middle region, lower region, तो अगर हम lower region में कोई discrepancy या irregularity देखते हैं, तो that is directly related to something which is causing discomfort in the lower portion of your body, अगर हम writing के upper portion में कोई discomfort देखते हैं, तो that is directly related to your upper body portion, and simultaneously अगर middle portion में कोई problem आता है, तो middle portion में पता चल जाता है, इस आदमी को kidney का problem था, अब जिसमें उसकी sign forged की, उसको कहां पता था, कि उसकी kidney की problem है, तो उसमें तो उसका A बना दिया, पर नीचे में जहां पे drug करना था, वो drug करना भूल गया, और इसका deposition नाना भी भूल गया, इसलिए वो forger सिर्वतना गया कि उसमें उसकी sign नहीं की थी, तो इस तरीके ते बहुत सारे characters होते हैं, जो हम writing identification में लाते हैं, इसलिए हम बोलता है कि writing is a record, which is form, visible record of your brain, which is formed after continuous practice of years and whatever education and profession you are getting into, that forms your writing, so this becomes a very main principle of handwriting identification, ये देखेंगे ये दो signature जो है, वो एक ही आदमी के दो signatures है, अब इसमें आप परक देखेंगे कि जो K है और नीचे का जो K है, उसमें तोड़ा loop का difference है, आप L देखेंगे, N देखेंगे, H देखेंगे, तो थोड़ा बहुत variation आता है, लेकिन एक आम आदमी इसले ही different है, नहीं वो L ऐसा नहीं बना है, इसले हो different है, नहीं आए का डो तोड़ा left में चला गया, इसले ही different है, नहीं, हम जब किसी की writing examine करते हैं, तो हम इस तरीके से examination नहीं करते हैं, इसलिए जो experts होता है, अगर उनोंने अच्छी तरीके से examination नहीं किया, तो कभी-कभी result गलत भी आता है, errors होते हैं, तो हम जब writing का examination करते हैं, तो उसके पीछे बहुत ही scientific methods होते हैं, और बहुत सारे parameters का involvement होता है, इसलिए किसी का भी signature, किसी भी आदमी को इतनी आसानी से करने का, वो सोट सकता है तो हो, वो नहीं सकता है आपको जोचते हैं, उस चीज के बारे में राइटिंग में reflection आ जाता है, और हम उसके बारे में काफी चीज़े बता सकते हैं, आपकी signatures देखें, आपकी signature देखें, आपकी सोच रहे हो, कैसे हो, क्या कर सकते हो, तो इसी चीज़े को गाफ लोजी में study किया जाता है जैसे मैंने आपको बताया कि आपको अगर अपना life partner चूज करना है, आपको job चूज करना है, आपको ये पता करना है, क्या आपके बच्चे का interest किस फील में जा रहा है, आपको अगर ये पता करना है, कि ये आदमी honest है या dishonest है, तो ये सारी चीज़े आपको graphology से पता चलती हैं कि आपका medical condition खराब है, क्या आपके कोई भी organs में problem है, क्या, of course that should be confirmed from a doctor, हम सिर्फ आपको एक doubt बगा सकते हैं कि हाँ, आपके writing में से ऐसा लग रहा है, क्या आपको शायद पाव में चोट आई है, या पाव में दुख रहा है, या आपके सर में pain हो रहा है, but that has to be confirmed from a medical practitioner, it doesn't mean कि मैंने आपको बता दिया, तो आप सीधा दवा लेना चालू कर दो, नहीं, हम graphologist तरिफ आपको एक lead-in देते हैं, जिसको आप investigate करके, medical investigate करके, डॉक्टर से confirm करें, उस हिसाब से आप आगे दवाईयां ले सकते हैं, और आपका health ठीक कर सकते हैं, अब आप देखेंगे, ये दो signature हैं, उपर वाली जो signature है, वो एक चोर की signature है, जिसने diamond story किये थे, और जो नीचे वाली signature है, वो एक ऐसे आदमी की signature है, जिसके उपर शक था, ये कानी ऐसी है, कि एक store में, ज्वेलरी store में, चोरी हो गई थी, और बहुत सारे diamond story हो गए थे, अब उस ज्वेलरी store में 6-7 लोग काम करते थे, तो जो मालिक का उसको ये पता करना था, कि ये 6-7 में किसे चोरी की है, क्योंकि उसको उनी के उपर शक था, तो जब उसने 6-7 लोगों को, हम लोगों को जब बोला, तो हमने उनको, मतलब एक graphologist में उनको इस तरीके से बताया कि आप उन 6-7 लोगों को writing samples मुझे दे दीजिए, जब हमने उनको writing samples और signature samples study की है, तो हमें पता चला कि इसमें से दो लोग ज्यादा suspect है, उन दो लोगों की मैं signature लेके आए हूँ, जिसमें से उपर वाला जो आदमी है, वो चोर पकड़ा गया, और जो नीचे वाला था, वो दूसरे जो alphabet से कितने उसमें बढ़ा चड़ा के रंगीन से करके रखें, तो ऐसे आदमी जो होते हैं उनको अपने signature को बहुत सजा के बहुत अच्छी तकि से present करना अच्छा लगता है, और वो इसी तरीके से present करते हैं क्योंकि उनकी mentality भी वैसी होती है, उसी चीज में हम प पकड़ी जाती है, तो जो नीचे वाला आदमी था वो innocent आप देखेंगे उसके writing, उसका जो signature है वो इतना खराब दिख रहा है कि उसका presentation उसको कोई interest नहीं है जोलरी में, उसको कोई interest नहीं है उसके presentation में, क्योंकि जो signature होती है वो आपके public में जोती, आप जैसे दिख रहा हो वैसे आपकी signature होती है, तो उस आदमी को कोई interest नहीं था, इसलिए उसने अपने signature को कुछ बढ़ाया चड़ाया नहीं, और आप देखेंगे उपर वाले आदमी ने कितना सारा उसका decoration किया है, तो इसी तरीके से वो चोड पकड़ा गया, ये जो writing sample है, आप गौर करेंगे, आ वो बाइक से slip हो गया था, और उसको इतनी जबर्दर्फ injury होई थी कि इसका दिमाग काम करना बन कर दिया था, वो बोल भी नहीं पा रहा था, और medical hospital में जब वो admit था, तब उसके writing samples लिये गए, पता चला कि उसके injury से, उसको जो right side का brain है, वो उसका affect हो गया था, उस वज़े से उसके left side में paralysis हो गया था, और वो जो आदमी था, वो left hand से लिखता था, तो left side में paralysis होनी के वज़े से वो कुछ ही नहीं लिख पा रहा था, तो जब हमारे graphologist उसके पास गया है, तो उसको हमने बोला कि आप कुछ हमें samples दीजिए, तो उन्होंने right hand से लिखने की कोशिश की वो right hand से लिख नहीं पाए क्योंकि एक तो उनका brain नहीं काम कर रहा था, दूसरा वो right hand से लिखना जानते नहीं थे, लेकिन उन्होंने जो भी doodles बनाएं, हम उनको doodles बोलते हैं हमारी language में, कुछ भी जैसे आप Gujarati में बोलेंगे, लिटे जैसे बनाएं, तो इस तरीके से उसने doodles बनाए थे, और वो injury होने के बाद उसको ठीक नहीं हो पाया, और इसलिए हम बोलते हैं कि hand writing is not hand writing, it's a brain writing, if your brain stops functioning, you cannot write anything, यह आप देखेंगे, यह जो writing sample है, यह cancer patient का writing sample है, इस ओरत को breast cancer हुआ था, और उसका cancer इतना बढ़ गया था, कि वो पहुच के brain में चला गया था, और brain में जाने की वज़े से वो ओरत ठीक से बोल नहीं पा रही थी, और वो words को differentiate नहीं कर पा रही थी, इसलिए उसने अपने writing में कहीं पे भी words में space नहीं छोड़ा है, क्योंकि वो differentiating नहीं कर पा रही थी, कि मैं कैसे लिखू उसको क्या करो, बस उसको जो मन में आ रहा था, वो लिखते चा रही थी, अगर आप उसका बोलना सुनेंगे, तो आप उसको समझ नहीं पाएंगे, इस तरीके से वो बात क कर रही थी, जब हमने उससे sample मांगे थे तो, क्योंकि उसका brain effect हो गया था, cancer की वज़े से, और वही चीज उसके writing में भी दिखाए पड़ी, कि उसको cancer हो गया था, और कुछ 2-3 दिन बाद उनका death भी हो गया था, ये writing sample देने के बाद, ये जो writing sample है, ये एक 15 साल की छोटी सी बच्ची का writing है, इसकी पीछे की कहानी ऐसी है कि इस लड़की को उसकी मम्मी छोड़के चली गई थी, और उसके पापा नहीं दूसरी शादी कर ली थी, दूसरी शादी करनी की वज़े से जो उसकी step mother थी, वो उसको अच्छा treatment नहीं देती थी, और उसको बहुत परिशान करती थी, तो that child was emotionally traumatized, उसको समझ में नहीं आता था, मैं कहा आ जाओ, उसके पापा भी उसको support नहीं करते थे, उसके मम्मी की तरफ से ही हमेशा बात करते थे, तो उस लड़की को बहुत अंदर से emotionally वो disturbed हो गई थी, तो उसको chest pain की complaints थी और वो hospital में admittedly chest pain के लिए, और वो chest pain, उसने कभी ECG क्या होता है, heart का कैसे निकाला जाता है, वो उसको कुछ भी नहीं मालुम था, लेकिन जब graphologist उसके पास गया है और उसको पूछा, कि आप बताए हमें, आप अपनी writing sample दे, तो उसने हमें इस तके का writing sample दिया, which was matching with the ECG, because if you will see, नीचे में उसने जो stroke बनाए है, that cannot be differentiated, but that resembles a ECG, आपका जब electrocardiogram आता है, या EKG आता है, तो उसमें भी EC तरीके की lines होती है, that child was emotionally so upset, she could not come out of that situation, इसले उसने circle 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 बना के रखे नीचे, उसको समझ में नहीं आ रहा था, मैं कहां जाओ, मम्मी नहीं support कर रही, पापा नही सपोर्ट कर रहे, मैं जाओ तो कहां जाओ, इसी वज़े से वो circle circle बनाते जा रही थी, और आप देखेंगे कि वो doodles उसमें दिखते हैं उसके writing में, जब हमने उनसे samples मंगे तो, और उसको ECG लेने से पहले उससे ये sample दिया है, ECG लेने के बाद वो exactly उसी तरीके से आ रहा थ अब हों आएंगे fingerprints के उपर, जैसे आप जानता है कि fingerprints ऐसी चीज है, जो कभी भी match नहीं करते हैं, दो identical twins होंगे तो उनके भी fingerprints match नहीं होते हैं Excuse me वो fingerprints आप देखेंगे, एक cola bear नाम का animal होता है, वही एक animal होता है जिसके fingerprints human beings से match करते हैं और उसके human beings के जैसे prints आते हैं, बाकि किसी के भी prints नहीं आते हैं इसका ये मतलब नहीं है कि cola bear के fingerprints हमारे fingerprints से match करेंगे, of course not, पर वो एक ऐसा animal है जिसके fingerprints हमारे जैसे आते हैं अब fingerprints ऐसी चीज़ है, जो बच्चा जब मा के पेट में होता है, तब तीन-चार महने का, जब pregnancy का period होता है, तीन-चार महने से वो form होता है और वहां से लेके तो मरते दम तक वो fingerprint सेम होता है, मरने से destroy नहीं हो जाता है, बैक्टेरिया उसको खा नहीं जाते हैं, तब तक वो fingerprint सेम रहता है और इसी लिए fingerprint identification बहुत ही important माना जाता है, और fingerprint जब हम identify काते हैं, अब जैसे court में होता है, जनरली उन लोग बहुत ज़ादा ink कर देते हैं, या बहुत light ले ले लेते हैं, तो ये सारे fingerprints जो होता हैं, वो invalid माने जाते हैं और ऐसे fingerprints जो भी documents पे होते हैं, वो documents भी invalid माने जाते हैं, इसलिए हमेशा fingerprints बहुत clearly होने चाहिए, अगर आप मेंसे कोई बाहर जाने की कोशिश कर रहे होंगे, तो visa में आप देखेंगे कि, अगर fingerprint में थोड़ा सा भी problem हो आओ, तो visa reject हो क्या आ जाता है, क्योंकि जब तक आ आपको आगे process ही नहीं करने देते हैं, लेकिन हमारे legal यहां court में जो documents आते हैं, या सभी इंडिया में जहां पर भी documents आते हैं, उसमें fingerprint इतने clear नहीं होते हैं, जितने यहां पर आपको दिख रहे हैं, हाला कि वो fingerprints clear होने चाहिए, लेकिन legally उस चीज को हमने उठाना चाहिए, और हमें बोलना चाहिए कि वो document invalid है, यह जो दो fingerprints हैं, यह अलग-अलग आदमी के हैं, एक आदमी का fingerprint ले लिया गया था, और दूसरे आदमी ने उसका fingerprint पोर्च करने की कोशिश की, fingerprint में ऐसा होता है कि चाहर अलग-अलग patterns होते हैं, और वो fire patterns, main pattern match कर सकता है, पर जो sub pattern होता है, वो कभी match नहीं करेगा, यह regis के जो characters होता है, वो कभी match नहीं करेंगे, तो इसी तरीक से हमने जो इसमें देखा कि उसका main pattern, आप यहां बोर्च करेंगे, कि जो पहला fingerprint है, उसम जो दूसरा print है, उसमें आप गोल-गोल घूम रहे हो, तो we call that as a wall pattern, and this first pattern is called as a loop pattern, so when the two patterns differ, we say that the fingerprints are different, लेकिन इस चीज को बहुत सारे forgers नहीं समझते हैं, उनको लगता है, अंगुटा तो एक ही जेसे दिखे का ना, चलो मार दो, मैं तुमारी जेके मार देता हो, तुम मेरी जेके मार दो, पर ऐसा नहीं होता है, कोई भी fingerprint किसी भी प्रकार से identify, कोई भी दो आद्मियों के fingerprint अलग-अलग ही होंगे, कभी भी वो एक जेसे नहीं आ सकते हैं, ये जो fingerprint है, ये एक right hand का है, और एक left hand का है, हम fingerprint देखके ये भी बता सकते हैं, कि ये right hand का print है, ये left hand का print है, और तो रिजेस का formation होता है, रिजेस मतलब जो lines है, उसको हम रिजेस बोलता है science में, उस lines का formation जो होता है, उस हिसाब से हम बताते हैं, कि ये right का print है, ये left का print है, कई बार documents में जमना हाथ ना अंगुटानो निशान ऐसा लिका होता है, पर actually वो left side का होता है, जमना हाथ का होत है, तो सबसे पहले हम ये देखते हैं, कि वो right का है, या left का है, क्योंकि right finger print right के साथ compare के जाता है, left finger prints left के साथ compare किया जाता है, तो इसी तरीकी से examination होता है, and we can find out which is the print, it is of left or right, ये जो print है, ये identical prints है, एक ही आदमी के दो prints है, इसमें differ हुआ था, मतलब dispute ऐसा चल रहा था कि ये fingerprint मेरे नहीं है, क्योंकि उस आदमी ने चोरी की थी, और उसने किसी के पैसे ले लिए थे, इसलिए वो deny कर रहा था कि ये print मेरे नहीं है, लेकिन जब हमारे पास उसका examination आया, तो हमने जब उसका pattern study किया, रिजेस की study की, और हम ये जो रिजेस आपको दिख रहे हैं, वो हम count भी करते हैं, कितना रिजेस होता है, और वो सारे रिजेस का counting होने के बाद हमें पता चला, कि ये fingerprint उसी आदमी का है, और उस हिसाप से हमने उसका identification करके, वो culprit पकड़ा गया, से चला अपके हमने जूसरों के पैसे लिए थे, और मैंने जूटलाने के लिए अपने fingerprint को गलत बोल दिया था, और ही इस नाव बहाइंड तो ये बहां हैंड़ाँ ये थे, ये उसी इस One of the perfect science, which can help the court of law to convict on the basis of fingerprints also, of course circumstantial evidences also needs कॉरबुरेशन प्लिभ बीज पटकूरी होता है। एक फॉरांसिक एक्सपर्ट का यही काम होता है कि वह कोड को हल्प करें। और जो भी केस चल रहा है उसमें एविदेंस का प्रॉपर प्रेजंटेशन करें। दूसरी एक important बात होती है कि जब भी कोई crime होता है तो हमारा low card का principle कहता है कि वहाँ पर कुछ न कुछ exchange जरूर होता है और उस exchange को एक forensic scientist को पकड़ना होता है चाहे हो बाल का हो, नकून का हो, खून का हो, या फिर fingerprints का हो, handwriting का हो, या palm prints का हो, या food prints का हो, कोई भी चीज का क्योंक या नहीं दिखा है पर अंदर से वह काफी डरा होता है और वो उस चीज में कोई न कोई अपनी निशानी छोड़ जाता है और उस निशानी को compare करके हम पकड़ लेते हैं और पता करते हैं कि यह आदमी, he is the culprit. So I thank you very much for listening very patiently to me. Thank you so much and thank you for the inconvenience in the starting. Thank you so much. अगर बहुत कम डिफरेंस होता है जिसे छे मैने का होता है, एक साल का होता है, दो साल का होता है, तो पकड़ना तोड़ा मुश्किल हो जाता है, it is not impossible of course. It all depends. क्योंकि इसमें क्या होता है, जिस आदमी ने लिखा है, हमको उसके बहुत चारे सैंपल की जरुवत पड़ती हैं. जैसे मान लिजे कि आपका राइटिंग 122 में, 129 में, 125 में हैं, तो हम जब एक्जामिनेशन करेंगे तब हम 2004 से लेके, तो 2012 के हर साल के राइटिंग की स्टरी करेंगे, और पता करेंगे कि कितने वेरियेशन आये हैं. और हर आदमी हर साल में जितने वेरियेशन करता है, उस हिसाब से हम साल पकड़ते हैं कि हाँ, इस साल में इसमें इतने वेरियेशन किये हैं, तो इस साल में इतने वेरियेशन किये हैं, तो इस साल में इतने वेरियेशन किये हैं, तो इस साल में इतने इतने वेरिये हैं, तो उस आदमी की death हो गई तब भी उसके writings नहीं death होते हैं उनके writing samples कहीं ने कहीं तो मिल जाते हैं जैसे उसके profession में मान लीजे कि उनके कोई उन्होंने sale date sign किया हो या उन्होंने किसी को letter लिखा हो या मान लीजे उन्होंने कोई जगे पे अतना writing छोड़ा हो कोई diary लिखते हो सब्सक्राइब करने कि उसके बाद हम उसका analysis करके बताते हैं कि यह कौंसे साल में writing किया गया है और इक बेसिस पे हमने case भी किया था उसमें writer में sign किया था पहले उसका use पास साल बाद हुआ था और उस आदमी को उस पास साल के दौरान paralysis हो गया था और paralysis हो नहीं कि उसकी writing भी काफी deteriorate हो गई थी तो हमने पूरा variation पटा करके बताया था कि यह आदमी paralysis से पीडिता उस समय वो इस तरीके की form signature दे ही नहीं सकता और उस basis पे उस case आटे चलाता हो और हम उस case को जीते भी थे थैंक यू सो मुझे नेचर ऑफ परसंगे जच्छ फॉम एस बेस्ट ऑन ग्राफ लोजिकल प्रिंसिपल्स जो ग्राफ लोजी साइंस होता है उस चीज को आपको थोड़ा जानना होगा इस के लिए आप अगर मिचे स्टोग ज्यादा लेके जाते हैं तो आप अगर उपर जादा ले जाते हैं तो आप मेंटल या इंटलेक्ट्यॉल ओरिंटेल जदा हो सकते हैं आपका ए अगर खुला तो आप जादा बाती नहीं होंगे अगर आपका एओ बंग होगा तो आप रिजल्व निचर के होंगे तो ऐसे बहुत सारे प्रिंसिपल्स और सब्सक्राइब करते हैं पर उस केस में अगर आपको अपना प्री डिसेंज पता करना है कि यह सही में मैंने साइन किया या नहीं किया तो आप एक प्राइवेट एक्सपर्ट के पास एक इंडिविजुल पाटी कभी भी आ सकती है लेकिन गौर्में के बाद सब डायरेक्ली नहीं जा सकते हैं मैं तो कोई काट प्रस्टा रही है कि उसे बहुत है कि अपने जो सेल्स होते हैं वो इमिडियेट लिकावर भी कर देते हैं किम वपस आभी जाता है अगर उसमें तोड़ा बसकार रह जाता है किसलों का थामिडियेब यजा नहीं है थांक्यू वेरी मच्चू शेंग ट्रीज उपपर, थान इंप्रेशन उपपर, बेहन स्री तरप थी खुब सुंदर वक्त व्यों प्रेजंटेशन आपने मेगना बेने आपियों, आपने एमना खुब जापरीशे, खुब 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 आ समय मां में एमने विननन्ती कडेल अनि इमने तरष रहा बाद ली, एक बीजी बिजननती मेगना बेने करहूं, कि आपना conseguります प्लीज गीड इट टॉ पोप्स फ्रीज इत्षी Safe Sims , पीजेहाएं कोई convicted each other बढ़ाया चे निश्यूर्क सेवा आपी छे बरिश्यमापार आपकरेसों फरीवार हमें इच्छे के आपनों आओ एक विजो कारेजमतार देमा थोड़ू इन दीटेल कोई एक सब्जेक्स लई सकाए आजना दियों से मिस्क किरन प्रसाद में जिननती के तियों बेनने मेमें तो अपने जेके आपनी सुभेच्छाचे आपी अने उपक्रूद करिये आपने स्वेश्यमापने आडियों आपनों अंगर दाधार आपने आपने आजना दियों से आपना सीनियर मोस्ट जन्णी भासे विसार काफलों अब्रा जुणियर सुनों अने एक वो परिवार ये जे वत हुरुप्स गई सकाए काईदाना भबतों माँ सुप्रीम कोड़ जयस्ती माड़ी हाई कोड़ जयस्ती माड़ी अन्ने जम्ना पिताश्री है मारा जुनियर डियोज माँ चत्री स्वरस पहला कदी पीठ आपड़े लिया छो को औन छे एवा एमना सुपुत्रा एवा सीनियर मुस लोयर अपना आपणी वच्चे आपड़ा वरील मजुन्दार स्री रोईद भाई अन्ने मिसिस मजुन्दार आपणी तासे हाजर छे आपणी अन्ने ताड़ी होती व कुछ पगुच्च थी स्वागत करें अन्ने मा आमें बेननों स्वागत पन गड़ी लईशों खूब खूब ताड़ी होती आपने वज़ागी नारा तेल्ला वर्च में वक्किला थी हूँ जो तो आवेलों कि मान्ये रोईद भाई शाइब ने जो कोई दूरी ने लई जो तो बेन नों इमा हमेसा मारा मनमा एक चित्र जारे पर आवे तो बेन रायू करता हूँ रोई देव अजुमा बेटा हूँ कार मा आप अने कदी एमने एकला जोया ना थी एतलू सुन्दर कपल छे जे भाग्य मढवू मुश्केल छे आप देवल समय ने अनुरू पत्यारे तो आपनों समय अनुरू के लिए के साइट मिनिट ने बदले इस्तालिस मिनिट मा अपनी बागती अमारे जाहूं उच्छे जुनियरों ने में पूछों तो ट्रेडमार्क नों अंगे कोई केस आवे कोई क्लाइंट आवे तो एनी एपलिकेसिन सु करवानी होई कितली की प्राइमरे लेवानी होई सामन ये खर्चों सु होई रिजेक्टाय तो अपिल करवाँ माँटे क्या जवानों में कोई क्लाइंट उटकों होई कोई क्लायन आवे तो सु करवानों एना माँटे सु बिकेतों चुईए क्या एनने रिजिशिशियों कीमिक देः शाय अने वक्तवे आपनों आप्षों कोई कोई प्रॉब्लम नहीं कदाच माइक वगर त्या समड़ा ये नहीं तो ये वकील ना केवाए वकील नू कामा जे छे के लोकों ये दूर सुदी सामड़ी शके नजी कदालो जज सामड़य ने समझे ये बंदे आपना मातने जरूरी थे so, a lawyer is supposed to be loud and clear so I think I am loud and clear to both anyway let us begin as Rajabhai instructed me 15 minutes are to be deducted in view of the time ration anyway so let us begin with the topic today we are concerned with intellectual properties intellectual property law now why this is intellectual property it has something to do with the intellect and therefore it is intellectual property law this law consists of number one trademark trade and merchandise market number two patent law number three design law and number four copyright act so these are four acts which are originally they were drafted much earlier but all the four laws now they are amended in 1999 all these four laws are amended in 1999 on account of several reasons especially international treaties international understanding etc etc on account of this four laws why what is the importance as you know the name let us start with the trademark act first as you know the name of a man is very important when the child is born lot of exercise has been done to name the child girl or a boy so the name of a human being as it is so important similarly when you start your business name of your business name of your product name of your thing with which you are coming in the market is of great importance and with that name you are going to thrive either you are going to perish or progress that depends what popularity that name gains and that is why the mark of your trade the particular mark under which you are trading like coca-cola pepsi-cola these are two rivals international rivals their names but they they really spend everything for their name of course name is important even for human being similarly so far as trade is concerned the name trade name the mark trademark is so important for the purpose of business so it is absolutely commercial thing and it is a property so the brand the name brand name the name of the product name of the business not only business even service name of the service that is also important like you go to particular hair cutting saloon my time has come I think yes so you go to a particular haircut in saloon little girls you go to beauty partner you go to particular person or particular lady or particular service rendering agency even tailor for getting our gross stitch then you get the service so even services are also known by that particular name so the product and the service board both of them are important now this is the trademark and this particular mark attached to the business attached to the service attached to the product is a trademark and it is regulated under trade and mercancised market now 1999 act is so important now it has assumed importance even from international point of view why because world has become smaller so small that you don't deal with people only in India you don't deal with people outside India also transport business and that's why this transport business have brought these people together and there are treaties there are international conventions by which India has also signed certain international agreements where and where we have made certain changes in our laws or the four laws so first of all let us say what is this trademark now this trademark refers to the mark in respect of your services as well as your product this trademark could be registered as well as unregistered trademark can be registered Rajabai told me what is to be what is to be told to you that when somebody wants to get this trademark registered where is it to go say for instance i am doing business in name of x xyz or whatever that name is i want to get that trademark registered then there is a trademark registry the provision trademark rules and trademark act they provide for method and manner in in which that particular trademark can be registered earlier we had to go to a calcutta then bombay now for some time we are at mdabad also so you apply to that mdabad office my one mattress is still pending with the mdabad there are lawyers attached there and they get your trademark registered for which then they end there is a procedure prescribed trademark is now like public notice notice is given that has anyone any objection this particular trademark is to be registered if no objection comes then what if objection comes then what then ultimately name is registered if thereafter also if somebody says that sir this particular name which is registered is the one which under which i am doing my business since long then it is to be cancelled now this cancellation is high court under section 64 of the act and you can apply to high court they said this is a wrong registration even you can go and ask registrar also to make amends but that rarely happens now suppose this trademark for that whatever rajubai asked me what should be the expense so far that registration business is concerned actually i have no idea as to because it's a nominal fee under which this registration is done but the question comes that after registration if somebody does business in your own name then what will be the expense that is a cigarette of my trade because that will include your lawyer's fee that is the suit is fine in the district court only district court has got jurisdiction to decide the matter when a complainant files case that this trademark is being violated by somebody and that action of violation is called piracy like pirates are committing piracy on the crisis this is an act of piracy piracy is a word accepted universally in trademark law now this jurisdiction is vested in the district court so far as we are concerned but three high four three high courts bombay delhi now bombay calcutta and madras and probably delhi also now these four high courts have got original jurisdiction where they will hear trademark matters directly but otherwise but not speaking it is bombay delhi calcutta and madras those four cities for whose weather report you are daily reading on the television as if other cities are not existing similarly others for baroda for that matter district court has got jurisdiction and district court in district court you have to file suit under the provisions of trademark act under section 105 and 105 and 106 are two sections which deal with this provision if it is a registered trademark then you say that sir this is my registered trademark i am doing business and this mark is put in practice i am doing it is not just ornamental and i am doing that business for instance parlay biscuit for instance coco cola for instance whatever business whatever product you are selling company then district this suit will be only a regular suit the court fees will be because expenses business i am asked to tell you expenses will be as good as regular suit for which you are valuing your suit for the purpose of valuation 300 rupees or whatever you are doing and therefore 100 rupees is the maximum court fee for that kind of suit i suppose anyway in that suit you also ask for damages that this man has committed infringement act my name has been used by him and he has made wrongful profit wrongful gain and according to me he has earned seven lakhs of rupees or ten lakhs of rupees or whatever whatever you feel then you will have to pay court fees on that amount that is and if you don't want to spend then there is a very good idea only lawyers can give you again i tell you and that is we only say that sir whatever of it he has made is not open to me i do not know and therefore asking him to rendi rendition the accounts so that is called rendition of accounts means giving the accounts and finally whatever is found may be ordered to be given to me only on rupees for 100 court fees you get this particular thing but this is of course not that we are doing getting it free of charge we have already got our trademark registered and trademark registration is not only as i said only for the product but it is also for services for services on that particular point the idea came once i i i always when in my junior year i thought that this trademark business must be only for the product but one case i came across then that operate is accepted in a lot of lot level business we said that a haircutting saloon in london run in name of x y or z it was it had become so popular like so many saloons have become popular here so many beauty parlors have become popular here like so many tailors have become popular so they go so people really go to that particular place and get the services of that particular used to get services of that particular hair cutting saloon another man started same business in the same line with the same name in different area of london suit was filed on the same lines because there also there is a law like this in fact our laws are based on their law there the court said that the defense was taken that sir it is not a product that is being sold where is the question of registration or no registration i am only cutting the hair of this gentleman even ladies also they come for that purpose but therefore i use by caesar or whatever it is combo also is the same it is my art that i am putting into the services and it is his art that he is putting into services and so where is the question of stopping me from using particular name they said no god said no it is the service that also comes within the preview of trademark because it is mark of the business and it is attached to your saloon salooning business and therefore what had prevented him from using that particular thing change any other name now in india the question is what names can be registered if i want to start my business whatever name i want to get it registered the question will be trademark registry will ask me they just prefer the name they won't give me the name i'll have to choose the name like i name my baby born so as i did the same importance so the name that is to be given is outside the one which is prohibited by law what is that which is prohibited the proper names are not allowed to be registered name of a person name of a river name of a country name of a mountain not registrable and therefore if these names are not registrable what happens that question came to me again in my junior days i was very rightly told that i i was in those days my father was there so my first trademark matter was with him and that was a matter where there was one person was doing business at bharata he had opened his business in the name and style of bharata the name look the law says the country can't be country's name can't be registered the fellow started his business in the name of bharata no registration because registration is not permissible so far as country's name is concerned river's name is ganga ganga soap that does also the same thing so it's not registrable then eventually another fellow came and said that bharata is i am doing business since long so he filed suit against us our clients seeing that this word bharata how can you use then we say that you are not registered i am not registered why can i not use and bharata is everybody's bharata isn't bharata maybe everybody's bharata but the ties are mine and your ties are yours the business is mine and your business is yours how can you use this what is the cause if trademark is not registrable because of this reason which i told you then what do you do then the law says that this comes under ordinary law of thought which is called common law action and the common law action is whatever is not registrable doesn't matter you cannot do any act which will jeopardize or cause damage to the business of somebody who is in the business same lies prior to you so he is used must be prior use and he if he is there then no register the law which says that whatever trademark is registered and if the suit is filed it is called infringement of trademark but if trademark is not registered and if you want to file the suit then it is called passing of action because there is no trademark registered so passing of action means you pass off your goods in the name of somebody else who is in the same business using the same name since long before you what is to be proved in that case is passing of action comes within the ambit of trademark act and such a suit can also be filed under same section called section 105 of trademark act but trademark is not registered because barat is not registrable baroda court surprisingly say that no trademark is not registered you are not registered you go home and talk oh mr majumnar you win well i know it is a wrong judgment totally wrong judgment but it happens you argue you win but legally speaking it's not a correct judgment matter went to high court and we lost and we should have lost and wherever we lost because there's the high court said this is a reported case in 17 gujarat law reporter with the high court said that no no matter registration or no registration the question is whether you can use his name which has acquired goodwill in the market barat is not registrable agreed but can you can you use the same name for the same business if it is a barat hotel no problem problem if it is barat cement no problem but you are using the name for the same business and therefore it is called passing of action under the provisions of such